Hello everyone, welcome to Commerce Adda 24/7। My name is Aman Mehta और आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी अपडेट की जो सीबीएसई की तरफ से आई है। 17 तारीख को नोटिफिकेशन आ चुका है और 18 तारीख से वो लागू हो चुकी है। तो आज हम इसके बारे में बात करते हैं। अगर आपने कुछ बातों का ध्यान नहीं रखा तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में हो सकती है प्रॉब्लम। तो क्लास टेंथ के हो चाहे आप class 12th के हो, आपको ये बातें ध्यान रखनी जो आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, आप सीबीएसई की वेबसाइट पे जाएंगे जो ऑफिशियल वेबसाइट है cbse.gov.in, और यहाँ पे आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा। आपको मेन वेबसाइट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर नीचे जाकर के दिखेंगे कुछ, अ, सीबीएसई की तरफ से कुछ जो नोटिफिकेशंस आए हैं। तो मैं लास्ट नो, दो नोटिफिकेशन के बारे में बात करूंगा। सेकंड लास्ट क्या है भाई, submission of list of candidates. List of candidates यानी आपकी बात की जा रही है, ये कैंडिडेट्स जो भी लिस्ट जाएगी वही Board Exam दे पाएंगे। और बहुत सा, जो यहाँ पे लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स है इसके अंदर जो, अ, जो फॉर्म फिल होगा स्कूल वालों की तरफ से, वो उसके अंदर वो आपसे डिटेल्स जरूर भरवाएंगे। तो अगर आपने वहां पे ग-, गड़बड़ कर दी तो कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। चलिए पहले पढ़ लेते हैं ये नोटिस क्या क्या आए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले सेकंड लास्ट जो हमारा नोटिस है वो क्या है, देखो सीबीएसई की तरफ से यहाँ पे सब्जेक्ट है submission of list of candidate for class tenth and twelfth examination 2023-24, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ध्यान रखने वाली बात यह है कि submission of list of candidate for class this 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 important activity है हर स्कूल के लिए, तभी यहाँ से जो लिस्ट जाती है स्कूल की तरफ से वही Board Exam सीबीएसई जो है वो आपका Board Exam ले पाती है। अगर उस लिस्ट में कहीं से कोई भी प्रॉब्लम आ गई, जैसे आपका नाम में कोई प्रॉब्लम है, आपके डेट ऑफ बर्थ में कोई प्रॉब्लम है, या फिर आपने जो सब्जेक्ट फिल करे उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, तो वो आपको बहुत ज्यादा गड़बड़ फेस करने को मिलेगी। अगर आपका नाम गड़बड़ है तो आप वही एग्जाम में नहीं बैठ पाओगे क्योंकि आपका नाम ही नहीं है उस लिस्ट के अंदर, तो दिक्कत होगी। अगर डेट ऑफ बर्थ वगैरह में प्रॉब्लम है तो आपका जब रिजल्ट आएगा, रिपोर्ट कार्ड आएगी, तो वहां पर गलत होगा। और टेंथ और ट्वेल्थ की जो मार्कशीट होती है, रिपोर्ट कार्ड होती है, वो बहुत जगह पर महत्वपूर्ण होती है, बहुत जगह इंपॉर्टेंस रखती है, तो इसलिए उसमें इतनी सी भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे लिखा है the following actions are to be, uh, are to be taken for registration of student in list of candidate. तो यहाँ पर भाई देखो इसको हम क्या बोल रहे हैं, एलओसी, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट। हमें क्या क्या बातों को ध्यान रखना है कि जो भी प्रिंसिपल्स हैं, अ, वो क्या कर रहे हैं भाई, टीचर्स को असाइन कर रहे हैं कि भाई उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के एलओसी भरवाएं बच्चों से या खुद भरें, जैसा भी हो, तो ज्यादातर यही चांसेस है आपसे भरवाई जाएगी। तो कुल मिला के पूरे पूरे सेशन, इस सेशन का क्या कहना है कि भाई आप लोगों को सीरियसली उस काम को करना है, बहुत केयरफुली काम करना है कि अगर आपने कुछ गड़बड़ कर दी तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे ये भी लिखा submission of LOC shall be done through the e Pariksha link given on the CBSE website, ठीक है। सीबीएसई की वेबसाइट जो है आपकी cbse.gov.in, इस पे ई परीक्षा का लिंक है, वहां से एलओसी भरी जा सकती है। तो अगर आपके टीचर्स आपसे वो फॉर्म फिल करवा रहे हैं जो आपके Board Exam, Board Exam के लिए आगे डिटेल जानी है, तो पहली बात तो आप अच्छे से उसको केयरफुली करें, सबमिट और मतलब सारी चीजें फिल करें। और अगर आपसे नहीं करवाई जा रही तो एक बार जाकर के अगर आप अपने टीचर से कंफर्म कर सकें कि सर मैं देखना चाहता हूँ कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, मेरी तरफ से, तो आप एक बार चेक जरूर कर लें, ठीक है। और जो लास्ट हमारा नोटिस आया था, नोटिफिकेशन आया था, उसको देख लेते हैं। यहाँ पे भी इसी बारे में बात करिए, filling up the correct information data at the time of submission of LOC, ठीक है। तो ये देखो मेन काम तो यही है कि जो फॉर्म फिल होगा या जो एलओसी जिसके बारे में बात हो रही है, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स, ये जो डिटेल्स फिल होंगी आपको करनी है, लेकिन जो भी टाइमलाइन है 18 तारीख से शुरू है और कब तक जाएगी भाई, वो सारी चीजें किसको देखनी है, स्कूल को देखनी है। लेकिन आप लोगों को वो काम ध्यान से करना है जो कि इसमें बताया गया हुआ है, ठीक है। तो सबसे इसमें मेन बात बताइए कि अगर आप सही से इसको फिल करते तो क्या बेनिफिट होंगे। तो सबसे पहला क्या है, exam are conducted smoothly and student do not face any problem before the examination. तो एग्जामिनेशन से पहले कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और स्मूथली क्या हो जाएंगे, आपके एग्जाम कंडक्ट हो जाएंगे। सेकंड बेनिफिट आपके लिए क्या है, passing documents are issued with correct details and student need not to face any problem later, ठीक है, pertaining to the correctness of their data. तो अब भाई अगर मान लो आपने सब कुछ एग्जाम वगैरह दे दिया, आपका जब रिपोर्ट कार्ड आया वहां पे आपका नाम गलत लिखा है या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ गलत लिखा है, आपका फादर्स नेम गलत लिखा है, तो बहुत ज्यादा गड़बड़ होती है, बहुत भागा दौड़ी होती है। तो उन सब चीजों को ठीक जरूर करवा लें। और अगर आपने इस लिस्ट में कुछ गलत सबमिट कर दिया, कुछ गलत सबमिट कर दिया, यहाँ पे लिखा है however it has been observed in the past, पहले देखा गया है that schools and students are not sincere and careful that thus submitting wrong data. तो गलत डाटा भर देते भाई स्टूडेंट्स, तो प्लीज ऐसा ना करें, आपके फ्यूचर का सवाल है। और अगर ऐसा करोगे तो भाई if wrong demographic detail of the student are filled in, students need to get these detail corrected after passing examination and thus may face problems in admission etcetera. तो आपके कॉलेज एडमिशंस में भी दिक्कत होने लग जाएगी अगर आपके जो पासिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो सही नहीं आते। तो प्लीज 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 अच्छे से चीजों को करें। If wrong subjects are filled in student filled in student will not be able to appear in the examination. अगर आपने भाई आपके पास संस्कृत सब्जेक्ट नहीं लेकिन आपने संस्कृत भर रखा है तो फिर तो आप भाई बहुत दिक्कत फेस करोगे, ठीक है। तो आई होप आप लोग भाई केयरफुली काम करने वाले हैं। ये जो लिस्ट ऑफ कैंडिडेट है अपने स्कूल वालों से बात करके, अपने टीचर से बात करके अच्छे से करिए। एंड uh, पूरी कॉमर्स टीम आपको भाई ऑल द बेस्ट कहती है। आप अच्छे से अपने एग्जाम की भी प्रिपरेशन करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपके जो class 12th की तैयारी की बात करें या इलेवंथ क्लास की तैयारी की बात करें वो यहाँ पे जबरदस्त तरीके से हो रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and all the best.